तो जैसा कि पिछले एपिसोड में हमने देखा था, मूल चलने फिलाल, जू लिंग्जी को खतम कर दिया था, अब जिसे भी इस पर थोड़ा बहुत भी शक्त था, वो लोग भी शान्त हो जाते हैं, अब आगए, जहापर वोन एंपरर को भी दिखाये जाते हैं, और ये चैन, लिंग्ज, आंजी बगएरा को हरा दे, ये सुनकर के फ्लेम एंपरर अभी भी हसते हैं, पर कुछ बोलते नहीं है, पर लाश में एक डायलोग मारी देते हैं, कि क्या पदा ये लणका हमें और भी जधा सरप्राइज कर दे, वो और एंपरर देख रहे थे, और ये भ जर घोश मास्टर पर जाती है, घोश मास्टर इसे देखते हैं, अब कापने लगते हैं, और ये तुरंती बोलते हैं, कि ब्रदर मूचन, आप सच में काफी पावर फुलोग, उम्मेदे कि आप मेरे से कोई दुश्मने नहीं रखोगे, मूचन समझ रहा था, ये से फुसल ज़्यादा जरूरी है, तो ये मूचन को अपने बैटल सेल्स वगेरा दे देते हैं, इनके जाने की बाद, मूचन अभी भी कहता है, कि किसी और को फाइट करना है, पर अब कोई आगे आता नहीं है, अब जब कोई आगे नहीं आता है, तो मूचन भी यहाँ से, थोड़ा जरूर निकल जाता है, और यहाँ बराने के पाद, ये बैटल सेल्स को दे करके, वो जो थ्री बैटल एरे था, उसे खरीद लेता है, और इसे पढ़ना ये शुरू कर देता है, और ये मूचन के कल्टिवेशन के लिए ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं था, क्योंकि जो भी मूचन के पास थे, इसके दो बोडिज जो थी, वो इसके साथ सिंक में थी, और अब मूचन डिसाइड करता है, कि अब इसका यहाँ पर एक ही मकसद है, चाल्ड अफ कॉंटिनेंट बनना, इस दोरान कुछ समय भीगता है, और मूचन इस त्री स्पिरिट बैटल एरे को भी मास्टर कर लिता है, और बैटल शिल्ड पर यह फिर से उतर जाता है, और एक के बादे यह कई सारे अपरली सौबरिन को भराना शुरू करता है, मूचन अब तक दस अपरली अर्थली सौबरिन को हरा चुका था, बस अपने फाइटिंग स्पिरिट के दम पर, यहाँ पर ज और यह बंदा यहाँ से निकल जाता है, यानि कि बैटल लेरिना से यह अब गायब हो चुका था, अब इस बंदे ने जो छे नाम बताये थे, मूचन को पहले से पता था, कि यह छे काफी पावरफुल हैं, अब यहाँ पर स्क्रीन दिखाए जाता है, जहाँ पर सबसे अध लोग ही बचे थे, मूचन भी अब सोच रहा था, कि यह अब पावरफुल बंदों से ही लणना पड़ेगा, अगर मुझे बैटन सिल्स बढ़ाने हैं, तब यह अचानक से, एक मिडिलेज्ड मैन, जिसके की बाल सफेद थे, इसी की तरफी से आते हुए दिखता है, यह पर फोकस करी रहा था, तब यह निव जिंग चैन जिधर गया था, उतर एक बंदा और बढ़ता है, और यह था लिंग जान जी, फर्स्ट गोली सर, लिंग जान जी भी मूचन को देखता है, पर फिलाली एगनोर मारकर लिव जिंग चैन को फॉलो कर रहा था, सब को पता थ तो मतलब बेसिकली, अल्टिमेट बैटन, वन वी वर्सेश टू, फर्स्ट रैंग वर्सेश सेकेंड, चालू हो चुका था, इन दोनों को ओरा को फिल कर, मूचन भी हैरान था, कि यह दोनों बंदे, अपरली अर्थली सौबरीन के, सबसे स्ट्रॉंगिस्ट वोरियर है, ज न तो लिंग जान जी की बैटल सिल्स जादा हुए थे, न तो लियू जिंग जैन के, मतलब दोनों में से कोई जीता नहीं क्या, क्योंकि अगर कोई भी जीते ही का बैटल, तो दूसरे के बैटल सिल्स वो ले ही लेगा, मूचन में हैरान था, मतलब लियू जिंग जैन बरा तो उसके पहले यह अपने औरा को रिकवर करने बैड जाता है पर जैसे यह कल्टिवेशन शुरू करने वान था इसके आस पास एक पावरफुल औरा यह फील करता है और यह थे लिव जिंग चेन लेकिन इनकी हालत फिनाल काफी खराब थी पूरी तरह से यह खोन में सने बदने में मूचेन भी एक स्माइल जे देता है और यह मूचेन को पूरी बात बताता है कि यार वो लिंग जान जी वो सच में काफी पावरफुल है क्योंकि वो टारेट डिसाइपल है वो अन एमपरर का मूचेन भी कहता है मतलब आप हार के पर फिर भी आप बर्च के निक यह हार चुके है और इतना जल्दी रिकवर भी नहीं कर सकते तो वो दोनों उन तीनों को हरानी पाएंगी तो यह मूचेन से कहते है क्या तुम मेरे साथ एक ट्रीटी साइन करोगे मूचेन को समझ मी नहीं आता है और यह कहते है मैं इतना क्वालिफाइड नहीं हूँ यह इशारा समझ रहा था यह फिर भी कहते है कि देखो मैं तुम्हें अपने बैटल सिल्स दे दूँगा बस तुम्हें उन दोनों का साथ देना पड़ेगा क्या तुम्हारे ब इतनी इम्मत है मूचे इन शान था इससे कोई फरक नहीं पड़ता था लिंग जान जी भी हैरान और अचानक से हाँ पर मूचेन के बैटल सिल्स काफी तेजी से पड़ते हैं और यह नम्मर वन पर चला जाता है नम्मर वन मूचेन 43 बैटल सिल्स और चारों तरफ अफरात अफरी एकदम मज जाती है लोग यही कह रहे थे कि मूचेन काफी दूरत है लिउजिंग चैन इं अचे लिए रहे थे कि अरे मूचेन यह तो रैंकिंग में टॉप पर चला गया फ्ले मेंबरन के दरफ देखते हैं इनके सारकाजम को यह समझ रहे थे यह कहते हैं कि देखो अवसर मिले और गर कोई फ्री में आपको बैटल सिल्स दे तो कौन नहीं लेरा चाहेगा पर लेन अचे क्या होता है ऐसा यह बोलते है इधर लिंग जान जी और बाकी दोनों होली संथ एक दुसरे से बात कर रहे थे कि मैंने सोना था कि लांग या चूमू और वो लिंग जी उचेन ने एक पैक्ट बनाया था वो तीनों मिलके फाइट करेंगे अब वो हार चुका है और य को रिकवर कर रहा था हलाकि इस दोरान ये फील करता है कि दो लोग इसकी तरफ काफी तेजी से आ रहे थे और ये दो बंदे थे स्वाट डाइटी लांग या इसका नाम काफी नमबा है लांग या सूनू और दूसरे का नाम बाडाओ चूमून तो ये दोनों आ चुके थे और एक ही स्वार में पूछते हैं तो तुम ही हो जिसने हमारे ब्रदर का बैटल दिन लिया है तुम सच में काफी दूर थो मूचन स्माइल करके कहता है ये बस एक कोइंसिडेंस था पर ये कहते तुमने सही नहीं किया मूचन भी इनको ग्यान देता है कि देखो भाई बैटन हुआ था लिंग जान जी खा और जीव चेन का उसके बाद जीव चेन इतने इंजर्ड थे कि वो फाइट नहीं कर सकते थे इसलिए उन्होंने खुद मुझे बैटल सेल्स दिया है चुमन मानने को त्यार नहीं था ये बोलता है यार तुम बकवास मत करो जीव चेन तुम एक वोदेगे बैटल सेल्स तुम तो एक लोवरली अर्थली सौवरीन हो तुम क्या ही कर लोगे मूचन अभी भी हसरा था पर सुमो फिलाल चुमोन को शांत करता है और या मूचन से पूसता है तुमारा इरादा क्या है मूचन बोलता मेरा एक ही इरादा है मुझे चाइल्ड अफ कॉंटिनेंट बनता है ये सुनकर कि दोनों लोग अवा करे जाते हैं सुमू भी कहते हैं फिर आप एक कम और कर सकते हो बर्दर लीव के जगे आप उस बंदे से फाइट कर लो आप जिससे भी चाहू उससे फाइट कर सकते हो तीनों औरी चिल्डन में से मूँ मूचेन पर अटैक करने से बेली ये बोलता है कि पहले आपको दिखाना पड़ेगा कि क्या आप क्वालिफाइड हो कि हमारे साथ काम कर सकते हो मूचेन भी कहते हैं आप ट्राइ कर सकते हैं प्रजर सूप इसके आखों में बिल्कुल टर नहीं था और सुमू यो को प्रकट करता है और इसके तरब भेज देता है पर वो स्थौर्ड एरे इतिनी खतरनाक थी कि मूचेन के इस फाइटिंग स्पिरिट को भी डिजॉल्ब कर देती है और वो स्थौर्ड और अभी भी मूचेन के तरब बढ़ रही थी ये औरा मूचेन के काफी करीब थी मू मूचेन भी मानता है कि यार ये सूमू इस सच में काफी टैलेंटेड बनता है अब जब ये औरा काफी करीब थी तो मूचेन तुरंती अपने क्रिश्टल पगोडा को एक्टिवेट करता है और एक क्रिश्टल लाइट से ठकराती है और स्वार्ड लाइट पूरी तरह से ग मूचेन ने उसके बराबर के लेवल का है यानि कि मिडिल ग्रेट का एक सैक्रेड अबजेक्ट है सूमू और चूमू ना मूचेन से सहमत हो चुके थे और मूचेन भी कहता है क्या मैं क्वालिफाइड हूँ अब इनकी बाते होने लगती है और ये प्लैन और स्ट्रेटिज और दوسरे वाले से होने वाली थी और सूमू कहते है अगर आप जाओ तो लिंग जान तो मैं हैनडल कर लूँग, आप किसी और को सेलेक्ट कर सकते हो पर मूचेन रिजैक्ट कर देता है और ये कहता है सिधा कि मैं लिंग लांग से हीट करूँग ऑ़ इसे मालूम था कि सबसे डेंजरस वो लिंग लांगजी ही है सुमू और चूमेंट ये दोनों भी हरान रहे जाते हैं क्योंकि मुझे नभी भी स्माइल कर रहा था इन्हें भी भरूसा हो जाता है कि अस्तच में और साथ में थोड़ा डाउट भी था कि ये लिंग लांगजी उसे डूएल कर पाएगा पर फिर भी ये मनी मन उम्मीद लगा के बैट जाते हैं डिस्कुसन होने के बाद अब ये तीनों काफी तेजी थे उन तीनों के तरब बढ़ जाते हैं बैटल अपने आखरी परापड आ चुका था बाहर में बैठे जादतर लोग तीनों होली चिल्डरन को ही जादा सपोर्ट कर रहे थे पर कुछ लोग थे जो ये भी कहते हैं यार कुछ भी फिक्स नहीं क्या पता ये तीनों हमें हैरान करते होली चिल्डरन को अरा करके तो battle इस प्रकार से होने वाला था Ling Ziyan Zee और Sumu का fight था वह ही Ling Zan Zee वर्सेस Moo Chen और Ling Long Zee वर्सेस Chu Moon अब Ling Lang Zee की जब Moo Chen से मुलाखात होती है तो यह कहता है बस तुम मुझे battle sins दे दो क्योंकि तुम्हें flame embran ने recommend किया था तो मैं तुम्हें परिशान नहीं करना चाहता हूं पर मुचेन अभी भी smile दे रहा था यह समझ जाता है कि मुचेन हार नी मानेगा यह कहता है ठीक है फिर मुझे blame मत करना यह जो Ling Lang Zee था यह मुचेन को काफी weak समझ रहा था और यह मुचेन को अच्छा लगता नहीं है वह ही दूसरी तिरफ Ling Zeean जी और Ling Long Zee यही सोच रहे थी कि इसके भाई ने यानी जान जी ने कई सारे लोगों से fight किया है और सब को इसने मार दिया है मतबब यह छोड़ता ही नहीं है तो मुचेन भी आज मरने वाला है और यह लोग जी वगेरा सोमू और चुमेन को समझाते हैं कि देखो तुम लोग यहां पर battle quit कर सकते हैं तुमें भी मालू है तुम battle जीतने नहीं वाले हो क्योंकि तुमारा तीसरा साथी वैसे भी battle हार जाएगा पर यह दोनों भी नहीं मानते हैं और गेज़े हमें battle करना ही है मुचेन इदर अपना black tortoise fighting spirit जान जी के तरफ भेजता है जान जी अपनी एक ही पंच में इस fighting spirit को तोड़ देता है और कहता है निकलो यहां से get lost और जान जी इस तरह अपना खतरनाग spiritual energy कर रहा था लोगों का ऐसा लगता है कि मुचेन के साथ यह खेल रहा है मुचेन भी इससे कहता है अभी तुम इतने कहने के लायक नहीं हूँ जान जी अब काफे तेजी से मुचेन के तरफ बढ़ता है पर मुचेन अपने जगे पे ही खड़ाता है अब जब जान जी आगे बढ़ता है तो मूचन यहापर नाइन ड्रेगन फेरी एरे बनाता है पर जान जी एक एक पॉंच से एक एक ड्रेगन को टेस्ट रवाई कर देता है मूचन भी इसके पावर को देखकर काफी प्रभावित होता है अब थोड़े से डर जाते है कि क्या मूचन इससे समाल पाएगा तो कि बैटल में सबसे पावर्फिल बंदा लिंग जान जी ही था और फिलाल यह एक गौड अफ वार के जैसा लग रहा था और यह मूचन जीकेत है अगर तुम्हारे पास यही तरीक है तो तो मैं पीशे हड़ जाना चाहिए और मुझे काफी निराशा होगी पर मूचन कुछ नहीं बोलते है थोड़े दिर इसके आँखे बंद रहती है और यह लिंग जान जी कर सकते हो कि मैं तो मैं निराश करू जोड़ा एक्टिवेट हो जाता है और यह भी एक फीश्ट अटेक इसके तरह बढ़ा देता है दोनों के फीश्ट अटेक एक दूसरे से टकराते है और आसपास का इरिया क्योंकि यह जंदल जैसा दिखराता है पूरे पेड़ वगरा हिलने लगते और कुछ तो खतम भी हो एक लोली अर्थनी सौवरिन का बंदा सीरियसली इंजर्ड हो जाता पर यह मूचन इसमें कुछ खास बात तो है और जान जी यह भी देखता है कि जब दोनों के अटेक टकराते है तो इसका जो पंज था यानि इसके हाथ पर एक वाइड एनरजी देखने को मिलती है जो कि इसकी बॉडी में अंटर करके इसकी स्प्रिच्वल एनरजी को ब्लॉक करने को देख रही थी पर क्योंको यह काफी पावर्फुल था तो इन्हें तुरंती बाहर निकाल देता है और यह कहता है इंटरेस्टिंग लोली अर्थनी सौवरिन के एसाब से तुम काफी अब बाहर बैठे लिव जिंग चेन वो भी इस बैटल को देख रहे थे और इसी अटैक के वज़े से ये इंजर्ड हुए थे अब ये भी सोचते हैं क्या मूचन कुछ कर पाएगा अब इस अटैक को अपनी तरफ आते देख मूचन के पीछे में एक जायन फिगर प्रकट ह बोलता है ये था इसका इम्मोर्टल बोडी मूचन भी बोलता है इम्मोर्टल गॉल्ड रून, मिरियाड अफ चेन, दा वोइलिट अम्ब्रेला और तुरन थी इम्मोर्टल बोडी के हाथ में एक काफी बड़ासा अम्ब्रेला आ जाता है और ये अटैक जब आके इस से ठक परपल इम्मोर्टल गॉल्डन बोडी को ध्यान से देखता है क्योंकि ऐसी मिस्टिरियस बोडी इसने कभी देखा नहीं था इतना तो इससे पता था कि बोडी सिंपल नहीं है मूचन फिलाल अपने इम्मोर्टल गॉल्डन बोडी के शोल्डर पर बैठा हुआ था और ये से कहता है अगर तुम अपनी सेलेस्टियल बोडी बुलाओगे नहीं तो मुझे कभी हरा नहीं पाओगे जान जे भी गयाता ठीक है तो मैं काफी प्रावड फिल करना चाहिए कि मैं भी अपनी सेलेस्टियल बोडी को संबन कर रहा हूँ और इसकी आस पास एक टेरिफाइं बोडी होती है ये भी बोडी एंसियंट वार एंपरर की थी जिने बैटल एंपरर कहा जाता है मतलब ये वाले वार एंपरर नहीं पुराने वाले प्रिमोर्डियल टाइम के और उनका इन्हेरेटेंस वार एंपरर को मिला था तो ये बोडी नोंने लिंग जान जी को कल्टि जान जी की सेलेस्टियल पॉटी इसे एक दो अटैक में ही खतम कर देगी क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि जितनी बड़ी सेलेस्टियल पॉटी वो उतनी ज्यादा औरा को स्टूर कर सकती है नॉर्मन लोग तो यही कह रहे थे पर वारेंटर यानि कि जो भी बंदा हेवनली सौव प्रिमोर्डियल इमोर्डल पॉटी में जब यह इवन भो जाएगी तो अभी तक इसे ये पूरी तरह से डिस्कवर नहीं कर पाते हैं और वार एम्परर अभी भी ज्यान देते हैं कि मूचेन पावर्फुल तो है पर लिंग जान जी को हराना इतना आसान नहीं है फ्लेम ए वार एम्परर सेलेश्टिल बॉडी को देखता है और एक डेंजरस ओरा इसमें से ये फिल कर सकता था जान जी अभी कहता है कि यह पर जो भी लोग आयते बस मुझे निव जिंग जे नहीं इस लेवल तक फोर्स कर पायता है डूसरे तुम हो और यह तुरंती एक बैटल बनाता है और मुचेन की तरफ इसे बढ़ा देता है जिसे ये कहता है सौवरिन सूपर पावर बैटल स्पियर स्पियर और एक नहीं कई सारे बैटल स्पियर जो कि मानों वर्षा के समानू मुचेन की इमॉटल बॉडी की तरफ बढ़ने लगते हैं मुचेन भी जब इस इसकी मॉटल बॉडी चमकती है और कई सारी मॉटल रेज इन स्पियर्स को ब्लॉक करने लगते है अब वो इस स्पियर कुछ भी कर ले एक खतरनाक डिफेंस मूचन ने बनायता है यह एक एरिया में आके रुक जाते है और मूचन चिलनाता है गेट लॉस्ट और तूरंत यह बैटल स्पियर्स यहाँ पर डिजॉल्व हो जाते है और कुछ एक को तो मूचन लिंग जान जी के तरफ ही यूज कर देता है हलकि लिंग जान जी एक टेक्निक यूज करके इन्हें गला देता है दोनों की सेलेश्टिल बॉडी का अब हेड अन फाइड शुरू हो जाता है और अब लोगों को समझ में आता है कि मूचन का जो सेलेश्टिल बॉडी है यह बिलकुल भी कम नहीं है इस वर एम्पर सेलेश्टिल बॉडी से और बीच बीच में इतना फियर्स बैटल चल रहा था कि उसके स्वाक वेप के वज़े से यह दोनों खुद भी काफी पीछे जाके गिरते थे लिंग जांजी पर सोचता है यार इस वंदी के सेलेश्टिल बॉडी इसे कहां से मिला है यह काफी पावरफुल है मैंने अपने सेलेश्टिल बॉडी से कितने लोगों को मारा है पर यह मूचन यह अलग है और अब यह भी थोड़ा से सावदान होने लगत होगे और तुरंती कुछ हैंडसिल यह बनाने लगता है और जब यह हैंडसिल बनाता है तो तीन जाइगंटिक लाइट्स यहाँ पर प्रकट होती है वोर एम्परर के सर के आसपास यारी सेलेश्टिल बॉडी के आसपास और इन तीनों में मूचन फाइटिंग स्पिरिट अब इससे समझ में आता है यह जो तीनों हैट्स थे इनकी अंदर जो आर्मी का फाइटिंग स्पिरिट था वो इसने कंडेंस करके रखा हुआ था दीरे तीरे यह चीश मूचन को क्लियर दिखने लगता है कि यह तीनों जो लाइट बनती है उनके अंदर में कई सारे लोग ऐसे कल्टीवेशन में बैठे हुए थे यह ट्रूप्स के समान थे और इनका फाइटिंग स्पिरिट अब रिलीज हो रहा था अब मूचन को समझ में आता है तो यह है इस सेलेश्टियल बॉडी का सीक्रेट कि आप इसमें आर्मी के पावर को कंडेंस करके रख सकते हो जान जान जे फिर से ज्ञान देता है कि मैं बहुत रेरली इस पावर को यूज करता हूँ तुम अपने को अब अच्छा फिल करा सकते हो अभी जो फाइटिंग स्पिरिट्स थी यह सेलेश्टिल बॉडी के आसपास ही कट्ठा होनी लगती है और एक पावरफुल ऑपरेशन और मूचेन भी फिल करता है और ज़र दूर में जियान जी और लॉंग जी बिजवस्तीन को देखते है तो यह हैरान थे कि जान जी यह पावर के विए उस कर रहा है और वो भी मूचेन पर क्या मूचेन इतना पावरफुल है यह तो शौप थे ही सूमू और चूमेन भी हैरान लेते हैं और एक गयरी अच्छी सांस लेते हैं इनको क्योंकि लगा नहीं था कि मूचेन इतना लंबा टेक पाएगा और यह भी अब सोचते हैं इधे जल्दी से इन डूनों होली चिल्डरन को हरा करके मूचेन की मदद करनी चाहिए जयान जी बगरेन की बात समझ जाते है और हसने लगते हैं कि हमें हरान इतना आसान भी हैं इधर मूचेन को दिखाये जाता है यह गयरी सांस लेता है और वही दूसरी तरब वो जो सेलेस्टियल वोडी थी वो जो बाहर औरा निकलती है फाइटेंग स्परेट उसे अब्जार्ब करके और ज्यादा पावरफुल अब मूचेन क्या करेगा यह फिर से वही सोचता है इधर जान दी उस औरा से एक अटेक क्रियेट करता है जो कि एक फिंगर अटेक था जिसे यह कहता है वोर एमपरर सूपर पावर वोर एमपरर ग्लास सैटरिंग हैवनली फिंगर और एक अटेक काफी बढ़ा था और यह म पढ़नने लगता है, मूचन के आसपस की जो और आती और इवेन मूचन एक सापरेशन फील करता है, और ये भी हैंड सिल सब चेंज करता है, इम्मोटल बॉड़ी पर फिलाल पंदर वॉयलिट लाइट रून्स देखने को मिलते हैं, पर इससे मालूम था, इतना काफी नहीं ह और इसके बाद कहता है, इम्मोटल गॉड रून, विरियाड अफ चेंज, इम्मोटल फिंगर और मूचन भी एक फिंगर अटेक, इन तेज बैटल रून से कंडेंस करके आगे बढ़ा देता हैं, जब दोनों अटेक पढ़ते हैं, तो मानों समय ही रुक्सा गया हो, हाला कि कुछ ही समय के लिए फ्रेज हुआ था, पर लग रहा था कि सधिया भीत गई हो, लोगों की आँखें खुली के खुली रह जाती हैं, और ये की साथ कहते हैं, क्या ये दोनों बावले हैं, इस लेवल का फाइट, कुछ लोग तो कहते हैं, ये शैतान है, पर दीखते हैं, इ क्योंकि दस से कम लोग थे, तो उनका बैटल अब समाप्त हो चुका था, उधर वार एंपरर भी अब ये मान लेते हैं, कि मूचन का इम्मोर्टल बोडी, ये सच में काफी श्रॉंग है, फिलेम एंपरर अभी भी हस रहते हैं, और कहते हैं, कि आपको क्या लगता है, कि दो क्लियरली बताते थे, फिर बाद में ही कहते हैं, मूचन का बस एकी प्रॉब्लम है, कि उसका स्ट्रेंथ कम है, यानि उसकी औरा पहले खतम हो सकती है, पर जान जी अपरली सौवरिन के लेवल के को कारण, से इस बैटल में आखरी में जाकर जीत भी जाए, पर फिलेम एंप एकदम जुक से जाती है, सेम हाने दर लिंग जियान जी, सुमू, जुलॉंग जी और चुमेन का भी था, ये एकदम हैरान दे, इन्हें विश्वास नहीं होना था, कि मूचन इस लेवल तक जा सकता है, जान जी को दिखाये जाता है, और ये फिर से बूलता है, यह यह कौन प्रिश्वल नर्जी बची है, कि तुम इस सेलेश्टियल बॉड़ी को सपोर्ट कर पाओगे, मूचन भी हसके कहता है, कि तुमारी भी तो इस प्रिश्वल नर्जी खदम हो चुकी है काफी, लिंग जान जी हसता है, और कहता है फिर war sacrifice, बेसिकली इसने क्या किया, कि जितन अर्मी को इस लेवल तक लाने के लिए इसे काफी समय लगने वाला था, और जान जी कहता है, मूचन, कि तुमारे पास कुछ और है, मुझसे fight करने के लिए, तुम qualified नहीं हो, कि तुम child of continent बन पाओ, तो get lost, लोग क्या रहते हैं, कि ये link जान जी काफी vicious है, पर कुछ लोग क केते हैं, दुनिया काफी cruel है, तो ऐसी चीज़े चलती है, मूचन लब शान्ती से बैठ जाता है, और वाई दूसरी तरफ, जियान जी और लॉंग जी वागना हस रहते, सुमू और चुमेन पर, कि हो गया तुम लोगों का, पर चुमू वागना कहते हैं, चाहे कुछ भी हो मान लोगी हम जीते नहीं, लेकिन तुम लोगों का moral हमने कितना डाउन कर दिया, काफी तुम लोग पहले उड़ते थे न, फिर भी जान्ती कहते हैं, जीत तो जीत होती है, चाहे तुम कुछ भी बोड़ो, इधर इनका argument चल रहा था, और मूचन फानली, अब एक decision लेता है, और एक बात पहले से कहता है, कि तुम सच में एक heavenly sovereign के disciple हो, मैं तुमारी तारीफ करना चाहूँगा, पर तुमें हम battle field से बाहर जाना पड़ेगा, जान्ती भी अवाक था, कि इसके पास क्या कोई और चीज है, और अब ये जान्ती समय विष्ट करना नहीं चाहता था, मूच अब जैसे ही ये औरा मूचेन को हिट करने ही वाली थी, यहाँ पर एक strange fluctuations होने लगते है, मूचेन के भी चेहरे पर एक smile था, और यहाँ पर अचानक से एक palm attack हाता है, और इस attack को dissolve कर देता है, और जान्ती को काफी पीछे फेक देता है, और वही दूसरा बंदा इसे किक मारत जान्ती के पास समय ही नहीं था, तो यह काफी दूर जाके जमीन पर गिरता है, जहाँ पर गड़ा बन जाता है, लोगों को भी जमझ में नहीं रहा था, भाई ये चनल क्या रहा है, इतनी powerful spiritual energy मूचेन के पास कैसे हो सकती है, अब ही तो उसकी औरा ख़तम हो चुकी थी, दी ये triplets है, यानि तिडवा भाई, पर कुछ लोग कहते हैं बकवास, मेरे सबसे मूचेन का spiritual energy clone है, पर फिर भी लोग कहते हैं, यार देखो आप spiritual clone बना सकते हो, पर आपके जैसा ही वो strong हो, तो वो spiritual clone नहीं है, ये कुछ और है, चाहे जिंगचेन हो, चाहे कोई भी, ये लोग को समझ भी नहीं आ रहा था, बागी लोग ना समझ पाई, पर वोर एंपरर, ये लोग तो समझ सकते थे, फ्लेम एंपरर तो जान नहीं थे कि ये क्या चीज़ है, ये है की इंटू Trinity, फ्लेम एंपरर भी काफी खुछ दे, कि मूचेन न इस टेकनीक को successfully cultivate कर लिया है, अब उ जो सफीद कपड़ वाला मूचेन था, वो कहता तुम्हें बैटल सेल चाहिए था, क्या तुमने मेरा permission लिया, जान जी कहता तुम कौन हो, बारी लोग help नहीं कर सकते हैं, अब इसकी बात सुनकर, काले कपड़े वाला मूचेन और सफीद कपड़े वाला मूचेन, दोनों हस लगते हो, क्योंकि body register करेंगी, इसका मतलब इन दोनों का मूचेन से connection है, और ये साफ संकेत दे रहा था, कि ये तीनों एक ही है, जान जी फिर भी सोचता है, ऐसा कैसे संब्भो हो सकता है, और सोच कर भी इसे सर में दर्द होने लगता है, जान जी फिर भी कहता है, तुमार बढ़ा देता है, और ये दो मूचेन थे, ये आगे जा करके, जान जी के तीनों एक को destroy कर देता है, जान जी को समझ में नियात, कि ये मूचेन लोली अर्धनी सोवरीन है, पहले मेरे अटेक को इतना आसाने से dissolve नहीं कर पाता था, इसका power level बढ़ किया किया, जान जी सोची रहा था, तभी इसको पीछे से कबास सुने देती है, कि इंचीरों से distract मत हो, और इदर मूचेन इसके पीछे प्रगट होता है, और self-sacrificing, demonic fist, इसकी तरफ बढ़ा देता है, जान जी भी ये पैनिक नहीं करता है, ये अपने spiritual powers, sick attack बना कर इसकी तरफ बढ़ा देता है, औ और तभी अचानक से black और white मूचेन यहाँ पर प्रकट हो जाते हैं, और ये असके कहता है, कि हम तीनों अपनी औरा को एक दूसरे के साथ share कर सकते हैं, यानि जब मूचेन को fight करने, तो मन में ये बोली गया, और ये black और white मूचेन अपनी औरा इसे दे रहेंगे, अब मूच के कहते हैं, हमें भूल गए क्या, हाला की इस्तम है, जियान जी बगरा काफी गुस्ते में थे, तो इन दोनों को ये suppress करने लगते हैं, पर फिर भी चूमू और तूमेन हार मानने को तयार नहीं थे, इदर जान जी के हलत खराब हो चुकी थी, और ये मूचेन से कहता है, कि अपनी औरा को यूज करे, मूचेन को हराने में, और इससे ये मर भी सकता है, कि कि अब अपना ब्लाड इसंस यूज कर लोगी, तो बोडी में रहे के आ जाएगा, और एक अटैक ये बनाता है, ग्रैंड सूपर पावर, वार अंपरर, स्प्रिच्वल फिष्ट, और मूचे गिर चुकी थी, इससे यही लग रहा था, कि स्पॉंच से, मूचेन पीछे अटचाएगा, और वार एंपरर, बदले में इसे काफी नाम देंगे, और जो भी इसने अभी लॉस किया है, वो रिकवर कर लेगा, इधर मूचेन इसे एग्नूर मारता है, और तीनों जो मूचे है, पर तो लोगों के माध्यम से, और यह इनके बैटल विल क्यों कंट्रोल कर पा रहा है, क्योंकि नॉर्मल ही लोग, पूरी आर्मी का फाइटिंग इंडेंट यूज कर देते, पर मूचेन बस दो केदम पर कई लाग बैटल रून्स बनाने में सक्षम था, मूचेन फ्या आटेक को आगे बढ़ा देता है, और यह बैटल रून्स एक जायन हैंड में कंट्रोल हो जाते हैं, जान जी जब देखता है, तो इसे मालूम था, कि शाद अभी यह मर सकता है, जान जी का अटेक अब देर डिजॉल्व होनी लगता है, तब ही स्पेश में क्रायक आता है, और एक बंदे प्रकट होते हैं, जो कि मूचेन के अटेक को डिजॉल्व कर देते हैं, मूचेन जानता था कि कोई और नहीं, वार एंपरर ही है, और वार एंपरर काफी गुस्ते में, जान जी को डाटते हैं, बेवकोफ हो किया तो, क्योंकि जान जी ने जो मैथाड यूज किया था, उससे ये भी सेहमत नहीं थे, उसके बाद ये मूचेन और दोनों मूचेन को देखते हैं, इस टेकनिक को ये पैचान चुके थे, कि ये रूब रेयर सूपर पावर में से एक है, जो कि कई अजार सालों से लौश्ट था, और इस पावर के लिए ये भी अठ्याट करते हैं, वो अरेप्रर चानता था, वैसे भी फिलेम एप्ररर के समने कुछ नहीं है, अगर ये पूरी आर्मी से भी अटेक करें, और मूचेन से पावर छीनना चाहे, तो ये नहीं चीन सकता था, और मार्सल एंसिटर अगर साथ में आ गए, तो पलक छपकते ये मारा जा स इधर ग्रैंड फादर टियांशें ये भी काफी खुछ थे, जान जी हार चुका था, और मूचेन जीत चुका था, और ये मनी मन कहते हैं, लोली का टेस्ट, सच में काफी अच्छ है, उधर निंग लॉंग जी और जियांजी फिर्स बैटन फाइट कर रहे थे, हालक उन्हो और लॉंग जी को मूचेन इधर सप्रेस कर दिया था, जब वो स्विकार कर लेते कि वो हार चुके हैं, तो मूचेन इन्हें भी रिलीस कर देता है, मूचेन भी यहाँ पर एक चैन की सांस लेता है, बैटल समाप्त हो चुका था, अब इसकी नजर लूओ ली के बैटल फिल है के यहाँ नजर भी यहाँ आढा परहत tą है, मूसे नजर चैने डिलीस कर दो की सिरेस